अब देखिए आम ने पिछले वीडियो में चर्चा की थी बास्त्वी संख्या तक अब हम आगे इस से चलते हैं और इसमें क्या सीखेंगा मास्त्वी संख्या है और उनके दसमलब फिरसार तो इसमें क्या आता है कि पहले आता है पहले नूमबर पर शांत है तो इसमें छोशे मा मज़ना लिए लिए थी से जो हम भाग करके आता है से स सून now किशें और फैसे माली लीजेर 1 लगफाय करें और तो एक um 002 अवह चाहिए है तोव टो एक तो अब यह जाएगा दो पंजे दस तो यह क्या हो जाएगा पूरा कट जाएगा यहां पर क्या जीरो आ गया तो यह क्या कहलाएगा शांत दसमलब तो अब इसका उत्तर हो गया 0.5 तो यह जो है सांत दसमलब अब क्या आता है दूसरे नमबर पर अनवसानी आवरिती यह हम इसा कहा देते हैं अशांत आवरिती इस इस्टिती में सेस की पुंडरा विड़ती नहीं होती है मतलब जैसे इसमें हमारा सेसक पल जूसरे इसमें सेसक पल की पुंडरा विड़ती होती है अब आ एक बटा तीन है तो अब इसे हम है कि एक सॉल्व करते हैं है अब क्या और टीन फार किजयरらい सम्रेद को कि फील एक चोटा तो क्या धुरengo लगाएंगे जिनौ क्यवक्वाद में क्या है यहां पॉइंट लगाना पड़ेगा दसम्लप तो क्या अगा हमारा यहां पर 10 साना बच्छा एक फिर यहां पर दसम लग है तो यहां शुनमने लगा देगा देंगें तीन नो तो बार बार क्या रहा है एक बज जा रहा है और यहां पर हमें क्या तीन की प्राप्त हो रहा है तो इसका मतलब है यह तीन की पुर्णाविटी हो रही है जितनी बार हम भाग करेंगे हर बार तीन तीन आएगा तो यह क्या हो जाएगा उत्तर हमारा हो जाएगा 0.3 लेकिन इसकी किसकी पुर्णावर्ती हो रही है तीन की हो रही है तीन की पुर्णावर्ती हो रही है तो हम इसके उपर एक डंडा लगा देते हैं तो इससे हमें क्या पता चलता है कि तीन की पुर्णावर्ती हो रही है ठीक है? अब क्या आता है हमारा तीन नंबर पर अनवसानी और अनावरती या अशान और अनावरती इसमें क्या होता है? इस इस्तिती में शेश की पुन्रावरती नहीं होती है जैसे इसमें तीन की पुन्रावरती हो रही थी बार बार तीन आएगा बार बार तीन आ रहा था इसमें क्या होता है? इसकी पुन्रावरती नहीं होती है तो इसे हम कैसे देखेंगे जैसे मान लिजिए हम दो बटा साथ का हम ढूं देखतें हैं कहल करतें दो बटा साथ ठीक है अब दो से जो है साथ बढ़ा है तो यह जाएगा नहीं इसमें क्या करें जीरो लगाएंगे जीरो लगाने के लिए क्या करते हम दसमलब लगाते हैं तब यह जीरो लगता है तो साथ दुनी चोदा यहां हमारा क्या बचा छे बचा यहां दसमलब लगा हुआ है जीरो लगाएंगे तो साथ सकते उनांचस काट भई तो अब हमने जीरो लगा है तो यह क्या होगा है साथ तो हम साथ का पहाड़ा पढ़ेंगे कितनी बार जाएगा आठ सकते शप्पन क्या बचा यहां चार जीरो लगाएंगे पांस सकते उनांचस क्या बचा यहां पांच जीरो लगाएंगे साथ सकते उनांचस अभी भी यह पूरा कंप्लीट नहीं हुआ तो यहां बचा हमारा एक तो यह एक जाएगा नहीं जीरो लगाएंगे अब साथ ही कम साथ क्या बचा हमारा तीर जीरो लगाएंगे अब साथ चुक अठाइस अब दो बचा अब इसका मतलब क्या है कोई भी इसमें सांत इस्तिती नहीं आ रही है हर बार कोई ना कोई अलग ही शेशपल बचता है और अलग ही यहां पर उत्तर आता है तो अब क्या है यह असांत अब इसका उत्तर क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट टू एट पाइट सैवन वन फोर और यह इसके उपर अब जब यह कई सारी डिजिट है संख्या हैं तो इसके उपर हम सब के उपर डंडर लगाएंगे और यह इसका मतलब क्या हो जाएगा यह अशान अब अनावर्ति है इस वीडियो में हमने दसमलब प्रसार सीख लिये हैं ठीक है और आगे का परीच्या हम जो है अपनी अगली वीडियो में करें